Hello friends, Barbie village lifestyle में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज से आपको हमारे Channel पर नई कहानियां देखने को मिलेंगी। दोस्तों, ये है damyanti. आज आपको damyanti के पूरे परिवार से मिलवाती हूँ। और ये है damyanti की बहू babita, और ये है damyanti का पोता Anshu, और Anshu के बगल में लेटे हुए हैं उसके पापा यानी कि damyanti का बेटा Amit, और ये है damyanti की पोती Tannu aur Tanvi, और ये है damyanti के पति Raj kumar. सब बच्चे इनको प्यार से राजू काका बोलते हैं। दोस्तों, आप damyanti के पूरे परिवार से मिल चुके हैं। अब कहानी आगे बढ़ाते हैं। हाँ, और जाती हूँ अब जल्दी से जाकर झाड़ू लगा लेती हूँ, सुबह भी हो गई है। damyanti झाड़ू लगाने के लिए खाट से उठ जाती है। झाड़ू कहाँ गई? मैंने यहीं तो रखी थी लगाकर, देखती हूँ कहाँ रख दी, भूल गई। एक तो बुढ़ापे में भी ना याददाश्त कम हो गई है। अरे हाँ, वो रही झाड़ू। और damyanti झाड़ू उठाने लगती है। ये पक्का Anshu के ही काम होंगे, यही छेड़खानी करता रहता है पूरे घर में। अब जल्दी से जाकर झाड़ू लगा देती हूँ। सुबह सुबह झाड़ू लगाना बहुत अच्छी बात होती है। बहू को तो होश ही नहीं है, बस नींद पूरी करनी है। damyanti आंगन में झाड़ू लगाने लगती है। पूरा आंगन तो साफ पड़ा है, लेकिन मार ही देती हूँ झाड़ू, शुभ होता है सुबह सुबह। एक तो इस आदमी के खराटों से परेशान हो गई हूँ मैं, दिन रात खराटे मारते रहते हैं, घोड़े बेचकर सो जाएंगे, मुझे नींद नहीं आती इनके चक्कर में। कितनी गर्मी है आज। झाड़ू तो लग गई, अब जल्दी से जाकर गैया को चारा दे देती हूँ, वो भी भूखी होगी। और इधर damyanti गैया के पास जाने लगती है। प्रणाम गौ माता, आपके दर्शन करके मेरा दिन तो पूरा अच्छे से जाता है। अरे मैं तो बातों बातों में गैया को चारा देना भूल ही गई, चलो जल्दी से चारा लेकर आती हूँ। इधर damyanti गैया के लिए ताजी ताजी घास लेने चली जाती है और ताजी ताजी घास लेकर आ जाती है। आज तो गैया ताजी घास खाएगी तो खुशी हो जाएगी, बिल्कुल ताजी ताजी लेकर आई हूँ, हरी हरी। <laughs> लो गैया माता, मैं तुम्हारे लिए ताजी ताजी घास ले आई हूँ, खा लो इसको। गैया, तुम्हें हरी हरी घास बहुत पसंद है ना, इसलिए मैं ताजी ताजी खेत से लेकर आई हूँ। अब चलकर नहा लेती हूँ, पूजा भी तो करनी है। और इधर damyanti नहाकर आ जाती है। कितना ठंडा पानी था, फिर भी नहा ली सुबह सुबह। अब चलकर पूजा कर लेती हूँ। तुलसी पर जल चढ़ा देती हूँ, जल चढ़ाने से शुभ होता है दिन। जय तुलसी माता की। हे भगवान, हमारे घर में सुख शांति देना। चलो अब आरती भी कर लेती हूँ। राम सिया राम सिया राम जय जय राम, मंगल भवन अमंगल हारी।
जय श्री राम, जय श्री राम जी की, जय श्री राम, जय तुलसी मैया की। हे तुलसी मैया, अगर मुझसे कोई भूल हुई हो तो क्षमा करना, मेरे पूरे परिवार को खुश रखना। हे भगवान, मैं क्या करूं पूरे परिवार का, जब तक मैं ना उठाऊं कोई उठता ही नहीं है। कुंभकर्ण बन गया है पूरा परिवार। Amit के पापा खराटे लेते ही रहोगे या उठोगे भी? पानी भी भर कर लाना है।
अरे भाग्यवान, मैं कब का उठ गया था, लेकिन तुम पूजा कर रही थी इसलिए मैं सोता रहा। मैं क्या करता इतनी जल्दी उठकर।
सुबह सुबह झूठ मत बोलो, जब मैं झाड़ू लगा रही थी ना, तुम्हारे खराटे की आवाज वहां तक आ रही थी।
अरे भाग्यवान, इस उम्र में सभी खराटे लेते हैं, मैं ही थोड़ी ना लेता हूँ सिर्फ। देख रही हो damyanti, धीरे धीरे मेरे बाल भी उड़ रहे हैं, किसी दिन बीच में से गंजा ही हो जाऊंगा। <laughs>
हाँ तभी तो गांव के बच्चे आपको राजू काका कम और गंजे काका ज्यादा बोलते हैं। <laughs>
क्या damyanti, तुम भी सुबह ही सुबह शुरू हो गई, अब मुझे जाने दो, बाथरूम जाना है मुझे।
काका खाट से उठकर बाथरूम जाने लगते हैं और इधर damyanti अपनी बहू babita के कमरे की तरफ जाने लगती है। बहू, आज पूरे दिन सोने का इरादा है क्या? चाय पानी नहीं बनाओगी क्या आज? babita damyanti की आवाज सुनकर उठकर बैठ जाती है। मम्मी जी, मैं तो बहुत पहले ही उठ गई थी, मगर जैसे ही मैं बिस्तर से उठकर बाहर आने लगी वैसे ही अंशु उठकर रोने लगा, फिर उसको दूध पिलाने लगी थी मैं। अंशु को मुझे दो और जाकर चाय बनाओ, बहाने कम बनाया करो तुम, मैं सब जानती हूँ तुम्हारे बारे में, मैं भी कभी बहू थी। <laughs> मतलब मम्मी जी आप भी ऐसे ही बहाने बनाती थी। <laughs> जा रही हो नाश्ता पानी बनाने या भी Amit को जगाऊं? हाँ हाँ मम्मी जी जा रही हूँ, बच्चों को संभालना बहुत मुश्किल होता है, घर का काम तो कोई भी कर ले। babita विवान को उठाकर दादी को दे देती है। damyanti अंशु को खाट पर बिठा देती है और फिर damyanti Tannu aur Tanvi के कमरे में जाने लगती है। इन दोनों लड़कियों का तो भगवान ही मालिक है, पता नहीं इन दोनों से कौन शादी करेगा। Tannu aur Tanvi उठो, सुबह हो गई। दादी की आवाज सुनकर Tannu aur Tanvi बिस्तर पर उठकर बैठ जाती हैं। गुड मॉर्निंग दादी, गुड मॉर्निंग दादी। पागल हो गई हो क्या तुम दोनों? इतनी देर तक सोने लगी हो अपनी मम्मी की तरह। Tanvi, तूने देखा ना, हम दादी को गुड मॉर्निंग बोल रहे हैं, लेकिन दादी को तो अंग्रेजी समझ में ही नहीं आ रही है, इसलिए दादी ने गुड मॉर्निंग का जवाब भी नहीं दिया। हाँ बेटा, मुझे अंग्रेजी समझ में नहीं आती, तुम ही बन लो अंग्रेजन। ठीक है दादी, शुभ सवेरा। <laughs> अब से हम आपको hindi में ही शुभ सवेरा बोलेंगे। <laughs> दांत फाड़ना बंद करो और आंगन में चलो, तुम्हारी मम्मी चाय बना रही है, उठकर चाय पी लो दोनों। और फिर इधर सारे चाय पीने के लिए आंगन में बैठ जाते हैं। दादी, पापा को जाकर जगा दूं क्या? रहने दे Tannu, अपने आप उठ जाएंगे तेरे पापा। रहने दे Tannu, Amit अपने आप उठ जाएगा, कोई बात नहीं, वो बहुत मेहनत करता है वैसे भी, तुम्हारी मम्मी की तरह पलंग नहीं तोड़ता। इधर babita चाय लाकर टेबल पर रख देती है। पापा जी नमस्ते, मैंने नाश्ता बना दिया है, आप नाश्ता कर लो, बिल्कुल कड़क चाय बनाई है जैसी आपको पसंद है।
हाँ बहू, अभी पीता हूँ चाय। वैसे खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही है चाय में से।
बच्चों सब चाय पियो और Tannu और Tanvi तुम दोनों चाय पीकर अपना होमवर्क कर लो।
हाँ दादाजी चाय पी रही हूँ। दादा अगर आज दादी हमें उठाती नहीं ना तो हम दोनों तो सोते ही रहते।
अच्छा जरूर तुम दोनों ना रात में फिल्म देख रही होंगी फोन में, तभी तुम दोनों की आंख नहीं खुली।
नहीं दादा, हम दोनों फोन में फिल्म नहीं देख रहे थे, हम तो पढ़ रहे थे। और फिर तभी Amit उठकर आंगन की ओर जाने लगता है।
पापा जी और मम्मी जी नमस्ते, क्या बातें चल रही हैं यहाँ पर? कुछ नहीं Amit बेटा, बस बच्चों से ही बातें कर रहा था कि पढ़ाई कैसी चल रही है। आज Tannu और Tanvi बहुत लेट सोकर उठी हैं, तो मैंने बोल दिया रात में फिल्म देख रही हैं, तो दोनों बोलने लगी नहीं दादा हम तो पढ़ाई कर रहे थे। कितना झूठ बोलने लगी हैं दोनों। Tannu झूठ मत बोलो, तुम रात में फोन में फिल्म ही देख रही थी, बल्कि Tanvi पढ़ाई कर रही थी।
हाँ पापा बिल्कुल सही कह रहे हैं, ये ना रात को फिल्म ही देख रही थी, मैं तो पढ़ाई कर रही थी। पापा बस मैंने थोड़ी देर ही फोन चलाया था, फिर मैं भी पढ़ने लगी थी।
अच्छा ठीक है, अभी दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। Tanvi तुम जाकर फोन लेकर आओ अंदर से, तब पता चलेगा कौन फिल्म देख रहा था और कौन पढ़ रहा था।
इधर Tanvi कमरे में फोन लेने चली जाती है और कमरे में से फोन लेकर आ जाती है। पापा ये लीजिए फोन। जो मैं जो पठान मेरी जान महफिल ही बन जाए। <laughs>
Tannu बेटा तुम्हारा पापा हूँ मैं, तुम्हारी हर खबर रखता हूँ। Amit बेटा तुम्हारा भी पापा हूँ मैं, तुम भी रात भर फोन चला रहे थे, मैंने देखा था बाथरूम जाते वक्त।
राजकुमार काका की ये बात सुनकर Tannu और Tanvi जोर जोर से हंसने लगते हैं। <laughs> मजा आया, मजा आया।
पापा मैं तो रात को मोबाइल में न्यूज़ देख रहा था, नींद नहीं आ रही थी इसलिए। अच्छा बेटा मुझे तो पहली बार पता चला है कि न्यूज़ में भी गाने आते हैं। <laughs> ये वाली न्यूज़ देख रहे थे ना तुम, नीले नीले अंबर पर चांद जब आए, ऐसा कोई प्रेमी हो, ऐसा कोई साथी हो, प्यास दिल की बुझा जाए, यही न्यूज़ थी ना वो।
राजकुमार काका की ये बात सुनकर सभी लोग हंसने लगते हैं। <laughs>
पापा मैं तो सीमा हैदर की न्यूज़ देख रहा था, हाँ मगर उससे पहले थोड़े बहुत पुराने गाने सुन लिए थे। <laughs>
दोस्तों ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें एंड ऐसे ही हमारे चैनल पर बने रहें। Thanks for watching this video.